हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सभी आज की इस वीडियो में हमारे पास है यूपी बोर्ड क्लास 11 के सामान ने हिंदी का 2022 का एनुवल इक्जाम का पेपर दोस्तो काफी आदा इंपोर्डेंट पेपर है जो लोगों का भी इक्जाम नहीं हुआ है और वो सरस्वधी बिद्या मंदिर इंटर कॉलेज में पढ़ते हैं तो सेम टू सेम यही पेपर आने वाला बाकी कॉलेजिस में भी आ सकता है इसकी में गारंटी नहीं लेदा लेगिन सरस्वधी बिद्या मंदिर में सेम यही पेपर आएगा यह गारंटी है पारता के लेखा कहें देखें कभी आसान कुश्चन आया था बिठलना दे आपे विल्कुल राइट एंसर आपका हो जाएगा निमलिकित में से नाटक विधा पर आधारी तरचना नहीं है देखें यहाँ पे यह दो अजास सत्रू और भारत दुर्दसा तो नाटक है अब सत् के खिलाडी या दुखिनी बाला में से कोई एक सा एंसर होना चाहिए आपे तो जो भी है आप लगा दीजिएगा देखके एक बार प्रजाहित ऐसी समाचार पत्र निकालने वाले हिंदी के सेवी ते देखें इसका कंफामा एंसर मुझे नहीं पता है इसलिए मैं आपको न नहीं बता रहा हूँ प्रगतिसी लेखक संग की स्थापना कब हुई थी तो यहाँ पर राइट एंसर जो होना चाहिए वह है 1935 होना चाहिए राम प्रिच बेनी पूरी की रचना लाल तारा की बिधा है देखें लाल तारा रचना की जो बिधा है वो यहाँ पर पूसरा ना में असान कुष्चन दा श्रिंगार काल यहाँ पर राइट एंसर हो जाएगा नेक्ष दिया हुआ जगनात दाफ रतनाकर द्वार रचित रचना है तो देखें जगनात दाफ रतनाकर द्वारा तो यहाँ पर जो होना चाहिए वो यहाँ पर होना चाहिए यहां पर पर यहां पर हो जाएगा किस यूग को पुनर जागर काल की संगया दी गई तो यहां पर जो राइट एंसर हो जाएगा वह यहां पर वह जाएगा भारते इंदु यूग शाहिए नेक्स दिया हुआ है हम नहीं समस्ते की हमको लाच क्यों आती है उस समय यहां भी यह पूरा पैसेज दे हो देखें पैसेज को आप पर पढ़ लेना है पिर इससे कुछ क्वेशन पूछे हैं आप देखें यहां पर पूछे हैं गद्यांस के पाड लेखा का नाम पिर यहां भारतो वार्सियों की प्राषीन भारतो अशियों ने साधा नीनता से तो किस प्रकार इस दिर्म में क्या मातूपूर खोजे की थी तिस प्रकार यहां पर आप कुछ कोस्चन पूछे हैं जिनका एंसर आपको देना होर इस पर आपको नमबर दिया जाए ठीक है मतलब यहां से दिया हुआ है बीस्वी सत्वी के भारते घुमकडों की चर्चा करने में यहां कोश्चन उसका दिया हुआ कर सकते हैं फिर उसको आद यहां पे दिया हुआ है निमलिकित पद्यांस में दिये गए आधारित प्रशनों के उत्तर दीजिए देखें पद्यांस दिया हुआ है और इससे नीचे कुछ question पूछे हैं फिर इसके नीचे फिर यहाँ प्र एक पद्या शत्वा में दिया हुआ है इसमें कुछ question पूछे जो भी आपको आरहा है वहां से कर लीजेगा क्योंकि ये बहुत आसान question है ये सारे आपको आसानी से हो जाएंगे ठीक है नेक्स दिया हुआ है यहाँ पे कि आपको जियोन परिचे लिखना है और जो मैंने पिछले पेपर का वीडियो बनाया था उसमें भी यही सारे आये थे तो अगर आपने वो वीडियो देखा हुआ था ना तो सेम डू सेम वही सब कुछ आया हुआ है ठीक है निमलिकित में से कभी का साहितिक परिचे देते हुए उनकी रचनाओं का उलेक करना सूर दास कभी और विवारी महा का भूसर देखें यहाँ पे आसान कोशन सारे हैं या फिर कहानी अपने सब्दों में ही लिखता है फिर यहाँ पे पूछा गया है ससंदर्म हिंदी अनुवात करना एक संस्कृत का देखें यहाँ पे दिया हुआ है इस संस्कृत का यहाँ दोनों में से एक सकोई करना है ससंदर्म करना है ठीक है ध्यान दीजेगा ससंदर्म आपको जो बियाराओ कर सकते हैं फुर्सकान मुहारे और लोकुक्तिया का अर्थ लिगना है गिर्गिट की तरह रंग बदलना मतलब अपनी बात से पलड जाना या बदल जाना घाड़ो पानी पढ़ना तो इसका एक बार देख लेना कंफर्म नहीं पता उल्टे बांस बरेल को तो देखें उल्टी बात करना या उल्टे बांस बरेली को कहते हैं उल्टी गंगा बहना वहीं बात होगे आधा तीतर आधा बटेर तो वहीं यहां पर मतलब आधा आधा करना या मतलब आधे से अलग दो दोगला हो ना मतलब आधे से अलग आधे से अलग ठीक है मतलब अधिबाता लग करना अधिबाता लग करना समझ गया होगे आप समझाने का उद्देश है कि आप समझ जाए यह बाकि लिख तो आप सकते हैं ठीक है फिर उसको नाइनम ने धन अनम यहां पे बिल्कुल आपका राइट एंसर हो जाएगा फिर उसको अंद राजर्शी राजा रूप है यहां पे तो यहां पे आपका जो राइट एंसर होना चाहिए वो त्रितिया विभक्ति बहुचन होना चाहिए ठीक है यही होगा ही होना क्या चाहिए यही होगा तो आपको नेक्स्ट कोश्चन जो दिया हुआ है यहां पे तो यहां पे पूछा है नेक्स्ट क्या होता है रास्ता फॉरी पथिक और रास्ता यहां पर आपका राइट एंसर हो जाएगा फिर उसको आद यहां पर कटी बद्ध क्या होता है कटी बद्ध कटी बंध मतलब होता है यहां पर करदनी और यहां पर तयार यहां पर बिल्कुल राइट एंसर आपका हो जाएगा नेक्ष दिया हुआ है कि नेक सब्दों के दो अर्थ लिखे संग्या, संग्या मतलब क्या होता है, एक हिसाब से आप कह सकते हैं कि अच्छाई, मतलब किसी की संग्या दी जा रही है, हर मतलब होता है, यहाँ पे अनेक और यहाँ पे हर मतलब हरना, ठीक है, उसके बाद का लिख सकते हैं धान का लिख सकते हैं जो भी आपको जानने की इच्चा रखने वाला जिग्यासु धर्ति और आकास के बीच का अस्थान धर्ति और छितिच कह सकते हैं या फिर यहां छितिच कह सकते हैं ठीक है धर्ति और आकास के बीच का अस्थान फिर उसको आज जिसका दमन ना किया जा सके, मतलब जिसका दमन ना किया जा सकते हो आपको लिखना है, फिर उसको आख्यों को सुध करना, आप चल लेना चाहिए, आप चले जाना चाहिए, आप चलना चाहिए, यह आप लिख सकते हैं, संतोस का फल मीठा होता है, तो संतोस का फल देखें, यहां बे ठीक है अस्थाई भाव भी लिखना है इसलेश अलंकार की परिभासा सोधान लिखने है या फिर इसमें कौन सा अलंकार है या आपको बताना है और यहाँ पे इसके अलंकार को असपच्र करना है फिर उसको अत कुंडली अच्छंद का उधान लिखना है या फिर अतोव में य दिया हुआ है इसमें आपको कौन सा छंद है उसके लच्छन भी लिखने होंगे ठीक है नेक्ष दिया हुआ है यहापे आपको एक लेटर लिखना है निकर्षद इंटर्मेडिट कालेज के प्रबंदक को लीपिक पत की नियुक तो आप एदन पर लिखना है अपने नगर नि सकता आपको बहुत आसान असान टॉपिक अनेकता में एकता समय नियोजन और विद्यारती जीओं साहित समाज का दरपन अमारे राष्टे पर किसी के लिए वैसे थोड़ा हाड आया था निबंद तो यहाँ पर अच्छा टॉपिक वही चुना होगा जो आपने अच्छे से कर लियाओगा तो बस दोस्तो आज के वीडियो में इतना ही था आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंटो रुक से बताना पसंद है तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मिलता है इसके नेक्स वीडियो में एक नए पेपर के साथ तर तक लिए बाइ बाइ